कपास की गिर्थी किम्तों से गुजरात के किस्तान परेशान एक महीने से भी कम समय में गुजरात में कपास की किम्ते 25 सो रुपे प्रती 20 किलोग्राम से गिर कर 30 दिसंबर को 16 सो रुपे पर गिर गई किसानों की शिकायत है कि दिसंबर और मार्च के महीनों में जब उन्हें पैसे की जरूरत होती है तो किम्ते गिर जाती है मोजुदा कीमते उत्पादन लागत को कवर नहीं कर पा रही व्यपारियों और जानकारों का कहना है कि घरेलू और अंतरहस्टे बाजारों में मंदी है कोई खरिदार नहीं है जिससे सूत और कपड़ा बनाने वाली इकायां पहले ही 50 फिजदी शमता पर काम कर रही है साबर कांठा जिले के किसानों ने गुरुवार को जिला कलेक्टर को पत्तर लिखकर अपने कपास को जलाने की अनुमती मांग डाली क्योंकि वो कपास की उत्पादन लागत वसूल नहीं कर पा रहे और उन्होंने कहा है कि कपास की तुड़ाई के लिए उन्हें 20 किलो ग्राम के लिए 180 रुपे खर्च करने पड़ते हैं किसानों के मुताबिक उन्हें 20 किलो के लिए कम से कम 2100 रुपे मिलने चाहिए ताकि खर्च पूरा हो सके और कुछ मुनाफ़ा मिल सके केंदर सरकार ने मौनसुन से पहले 20 किलो के लिए नियूंतम समर्थन मुल्या के रूप में 1276 रुपई की गोशना की थी सरकार का मानना है कि इस कीमतों पर किसानों को प्रती 20 किलो पर 600 रुपई का मुनाफ़ा हो सकता है उधर कोटन एसोसियेशन ओफ इंडिया के सच्चिव का मानना है कि कपास के विकल्प व्यपार की अनुमती देना बिल्कुल भी अच्छा विचार नहीं है क्योंकि जिस शन अनुमती दी जाती है बहुराश्य कमपनियां अपने उत्पादों को बजार में उतारना शुरू कर देंगी घरेलू बजारों में गड़बडी होगी ऐसे में सचिव का कहना है कि कपास की किम्तों में गिरावट का कारन घरेलू और अंतर रस्च्य बजारों में कपास की कम मांग है यहां तक कि सूती धागे की मांग भी कम हो रही है सूती धागे और कपड़ा बनाने वाली इकाईयां पहले ही अपनी शमता से 50 फीसद पर काम कर रही है ऐसे में किसान सूत निर्माताओं से खरीदारी की उमीद कैसे कर सकते है सचिव ने कहा है कि केवल चीन, बांगला देश और पश्चमी देशों से खरीदारी से ही घ्रेलू बजार की स्थिती बदल सकती है कपास की मांग में एक बार फिर से तेजी बन सकती है और कीमत भी जिससे किसानों को कुछ रहात मिलेगी ऐसी मिल सकती है लेकिन तब तक किसानों को 16 सो रुपे से ही खुश होना पड़ेगा क्योंकि फिलाल के कपास की कीमतों में घ्रेलू बजारों में तेजी आने की उमीद कम दिखाई दे रही है बिरो रिपोर्ट माकेट टाइम्स टीवी